पर ही चर्चा करेंगे। और जो हमारे विद्यार्थीगण हैं, क्योंकि बहुत स्वास्थ्य में बहुत सारे ऐसी चीज़ें होती हैं, उसको नहीं जानते, जो किसी क्लास में नहीं बताई जाती, जीवन की पाठशाला से सीखना पड़ता है। तो वह खाने की एक आदत के बारे में हम आपको बताएंगे। और वह खाने की आदत है कि दूध के साथ हमें क्या खाना है और क्या नहीं खाना है। तो इसकी विशेष जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि हमारा स्वास्थ्य सबसे बड़ी चीज़ है। हम पढ़ लिख रहे हैं या कोई भी काम कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, अगर स्वास्थ्य नहीं सही है तो कुछ भी सही नहीं है। तो हम अपने विद्यार्थियों के लिए और हमारे जो चाहने वाले लोग हैं और स्वास्थ्य के प्रति लोग जागरूक हैं, उन सभी के लिए हम आपसे कहना चाहेंगे कि ये चीज़ अवश्य जानना चाहिए, कहीं से भी जाने। ये आपका धर्म है कि ज्ञान आपको कहाँ से मिल रहा है उसको देखें आप। तो पहला आज हम देखेंगे कि दूध के साथ हमें क्या-क्या नहीं खाना है और क्या-क्या चीज़ खा ली है तो उसके बाद हमें दूध का सेवन नहीं करना है। ये दोनों ही चीज़ हमको जानना चाहिए, क्योंकि आपको बता दें हम वो गलतियां बार-बार कर रहे हैं अपने स्वास्थ्य के प्रति, तो प्रकृति हमें बख्शेगी नहीं। जैसे आग का स्वभाव है जलाना, तो अगर आग पर हम पैर रखेंगे, हमारे शरीर से टच करेगी तो जलेगी। वायु का काम है सुखाना, जल का काम है गीला करना, तो उसके संपर्क में तो अपना प्रभाव दिखाएगा। तो ऐसे जो डिफरेंट खाद्य पदार्थ हैं, जो कि खाने से बड़ा कोई दवा आज तक बनी नहीं, भोजन ही सर्वश्रेष्ठ चीज़ है। अगर हमारे स्वास्थ्य में कोई चीज़ परिवर्तन हो रहा है जो कि नुकसानदायक है, तो पहले हमें अपने भोजन को देखना बहुत जरूरी है। तो आज हम बताएंगे कि दूध के साथ क्या न खाएं। पहली चीज़ तो कोई भी चीज़ खट्टा पदार्थ खाएं, आंवला छोड़ करके। आंवला उसमें एक्सेप्शन है, नींबू है और आपके संतरा है, जो अन्य भी खट्टे पदार्थ हैं, वो सारे खट्टे पदार्थ अगर खाए हैं तो उसके कम से कम दो घंटे बाद ही आपको दूध का सेवन करना है। अगर उसके पहले करते हैं तो आपको फिर समस्या आनी है और एसिडिटी वगैरह से लेकर फूड पॉइजनिंग तक हो सकती है। और दूसरा क्या है कि अचार या सिरका। तो अचार या सिरका जो है ये इसका भी प्रयोग नहीं करना चाहिए अगर दूध हम खा रहे हैं तो, या ये एक चीज खा लिए हैं तो उसके बाद हमें दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। ये विशेष ध्यान देने की चीज है। और अगर एक जो लोग मांसाहारी हैं तो वेजिटेरियन की चर्चा हम करें, जो लोग मांसाहारी हैं तो मांस के साथ, चाहे वो अंडा खाए हों, चाहे मछली खाए हों या मांस खाए हों, उसके साथ भूल कर भी दूध का सेवन न करें, क्योंकि ये भी प्रोटीन की चीजें हैं और दूध भी प्रोटीन है, तो ये नुकसान करता है। इसलिए आप इस चीज का विशेष ध्यान रखें कि दूध के साथ मांस, मछली और अंडा वगैरह न खाएं, अन्यथा स्वास्थ्य के समय लंबे समय तक सेवन करेंगे तो स्वास्थ्य संबंधी समस्या आएगी। और उसके बाद है अचार या सिरका। अचार और सिरका खाएं तो उसके साथ भी आप सेवन न करें। और आपको बता दें कि अगर दूध का सेवन कर रहे हैं तो दही से बनी हुई, अब दही से बनी हुई चीज बहुत सारी चीजें हैं, उनके साथ दूध का सेवन नहीं करना है।
मतलब दही और दूध एक साथ सेवन करना वर्जित है, अन्यथा फूड पॉइजनिंग से लेकर के अन्य प्रकार की समस्याएं हो सकती हैं अगर हम बार बार खाते हैं, और कभी सेवन न करने का प्रयास करें। उसके साथ दो चीज और आपको बता दें, मूली और प्याज दोनों सफेद रंग की है और दूध भी सफेद रंग का है। तो मूली और प्याज अगर प्राय हम लोग क्या करते हैं, सलाद खाते हैं, उसके बाद दूध की चीजें भी खा लेते हैं, तो बहुत ही नुकसानदायक हैं। इससे हमारे स्वास्थ्य में गंभीर समस्याएं हो सकती हैं। अभी इसकी चर्चा नहीं कर रहे हैं कि क्या क्या हो सकता है, लेकिन अभी इतना आपको बता दें कि इसके साथ, इन दोनों के साथ दूध का सेवन नहीं करना है। तो ये विशेष आपको जानकारी होनी चाहिए कि ताकि आपके स्वास्थ्य में कोई दिक्कत न आए। तो ये अगर आपके ध्यान में है तो आप ये समझ लें कि आप स्वस्थ और प्रसन्न हैं। अब दूसरा एक चीज है हमारे भोज्य पदार्थों उड़द और उड़द से बनी हुई चीजें। अगर कोई उड़द का पदार्थ खा रहे हैं, क्योंकि उड़द में बहुत हाई प्रोटीन होता है, उच्च क्वालिटी प्रोटीन होता है, तो उसके साथ दूध का सेवन न करें या दही का भी सेवन न करें। इससे आपका ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है और अन्य चीज़ें भी हो सकती हैं। लेकिन ये दोनों चीज़ें लंबे समय तक सेवन करने से कुछ परिवारों में किडनी फेलोर तक के केसेज आए हैं, ये बहुत ही नुकसानदायक है। और एक चीज़ नमक, नमक के साथ तो दूध के सेवन से स्किन डिसीज पैदा होती हैं। आजकल हम लोग एक चीज़ करते हैं, नमक का सेवन डायरेक्टली नहीं करें, लेकिन नमकीन का सेवन करते हैं चाय के साथ वो भी। ये आदत हम लोगों को छोड़ देनी चाहिए। क्यों? क्योंकि नमक और दूध एक साथ तर्कसंगत नहीं है। तो कभी भी जब हम दूध का सेवन करें तो अकेले करें, और अगर नमकीन ज़्यादा खा रहे हैं तो उसके साथ हम क्या करें, दूध वाली चाय ना पिएं, फिर हम विदाउट दूध की चाय पिएं, उसके साथ नमकीन का सेवन हम धड़ल्ले से कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा होगा। और दूसरा है कि चाउमीन जो आजकल हम लोग खाते हैं, एक भारतीय व्यंजन में आ गया है चाउमीन का प्रयोग। तो चाउमीन में आते सास वगैरह जानते हैं जो कि स्टिक होते हैं, उसके साथ दूध के सेवन से हमारे स्वास्थ्य की समस्याएं आ सकती हैं। और आजकल जो नए नए व्यंजन हैं उसमें हमको खुद देखना पड़ेगा कि कहाँ पर ऐसी चीज़ें हैं जो कि अम्लीय चीज़ें हो रही हैं और या ज़्यादा क्षारीय हो रही हैं, तो दोनों ही कंडीशंस में दूध का सेवन वर्जित है। और दूध के लिए आयुर्वेद में जो सबसे अच्छा समय बताया उन्होंने रात का समय बताया है, तो रात के समय अगर हम सेवन करें तो सर्वोत्तम है। तो आज के लिए इतना ही, और खाने पीने चीज़ों के टिप्स में धन्यवाद। ओम शांति। दोस्तों एक चीज़ और आपसे कहेंगे कि अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और इसको शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग इससे जुड़ सकें। हों।